Hi friends, welcome to my YouTube channel DeepaNLalwani and welcome to my mom's kitchen. आज की हमारी रेसिपी है सिंधी उड़द के पापड़। मसाले वाले उड़द दाल और मूंग दाल के पापड़ हम पूरे साल कभी भी बना सकते हैं, कोई भी प्रसंग पे बना सकते हैं, कभी भी खाने के साथ हम इसे सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel DeepaNLalwani को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। दो कप उड़द दाल और आधा कप moong dal Aata ले लिया, थोड़ा सा आटा अलग कर दिया। सूखे मसालों में काली मिर्च, Shahi jeera, जीरा, नमक ले लिया, हींग और खाने का सोडा ले लिया। सबसे पहले हम डो बना लेते हैं। डो बनाने के लिए आटा ले लिया, उसमें हम दरदरी पीसी हुई काली मिर्च डाल देंगे। हमने एक बड़ा चम्मच काली मिर्च डाली है। इसमें हम Shahi jeera डाल देते हैं, एक चौथाई चम्मच Shahi jeera, ये ऑप्शनल है। एक चौथाई चम्मच जीरा। एक अलग से बोल ले लेंगे और इसमें आधा कप पानी डाल देंगे। इस पानी में हम आधा चम्मच नमक, थोड़ा सा हींग और आधा चम्मच खाने का सोडा डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। चलिए पापड़ का डो बना लेते हैं। डो बनाने के लिए आटे में मिली हुई चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और जो पानी बनाया उसे थोड़ा-थोड़ा डाल के डो बना लेंगे। क्योंकि हमें पापड़ का डो टाइट बनाना है, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी यूज़ करेंगे। पापड़ हम स्पाइसी बना रहे हैं, इसलिए मसाले थोड़े ज़्यादा हैं। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मसाले और नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। पापड़ का आटा हम उड़द दाल और मूंग दाल को पीसकर बना सकते हैं। इस आटे में हमने एक कप उड़द दाल पर एक चौथाई कप मूंग दाल का प्रपोर्शन लिया है। अगर पापड़ बनाने का आटा आपको नहीं मिल रहा है तो आप उड़द दाल और मूंग दाल को यूज़ करके पापड़ का आटा बना सकते हैं। उड़द दाल और मूंग दाल का प्रपोर्शन चेंज भी कर सकते हैं। हाथों में लगे हुए डो को छुरी से निकाल के अब डो को ग्रीस करेंगे, Oil के साथ ग्रीस करेंगे। हाथों में थोड़ा Oil लगा लेंगे और आटे को अच्छे से मसल लेंगे।
डो बनाते टाइम एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत पड़े तो पानी यूज़ कर सकते हैं। अगर शाही जीरा यूज़ नहीं कर रहे हैं तो उसकी जगह जीरा यूज़ करेंगे। पापड़ बनाने के लिए हम ज़्यादा जीरा नहीं डालेंगे क्योंकि पापड़ चलाते टाइम पापड़ फट सकता है। आटे को अच्छे से मसल कर उसे चिकना कर देंगे। हाथों को तेल से ग्रीस करते जाएंगे और आटे को चिकना करते जाएंगे। जितना अच्छा आटा मसलेंगे उतना पापड़ अच्छा चलेगा। आटे को मसल कर हम इसमें से रोल बना लेंगे, तेल से चिकना कर देंगे और छोटी लोइयां बना लेंगे। पूरे डो में से हमने दो पोर्शन बना लिए, एक पोर्शन निकाल लेंगे, उसको Oil से ग्रीस करके Rolling Board पर मसलेंगे और डो का रोल बना लेंगे। दोनों हाथों को तेल से ग्रीस कर लेंगे। दोनों हथेलियों में डो को प्रेस करते जाएंगे और रोल बढ़ाते जाएंगे। Rolling Board पर हम रोल बनाएंगे और इसमें से छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। उन छोटे-छोटे बॉल्स में से हम पापड़ बना लेंगे। इन छोटे बॉल्स को हम चाणी बोलते हैं। छुरी को थोड़ा तेल में डुबोएंगे और एक-एक इंच की चाणी बनाएंगे या छोटा बॉल बनाएंगे। पापड़ बहुत ही पतले बनते हैं, इसलिए हम आटे के पेड़े से आधे साइज़ का पेड़ा बना रहे हैं। इसे हम एक Bowl में कवर करके रखेंगे। अब दूसरे पोर्शन में से भी हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेते हैं। सेम प्रोसेस करेंगे। चाकू को तेल में डुबोएंगे और छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। सेम प्रोसेस करेंगे, इसमें से भी छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। चाकू को तेल में डुबो के इसमें से बॉल बनाते जाएंगे और इन्हें भी कवर करके रखेंगे, जैसे चाणियाँ ड्राई नहीं हो जाए। पापड़ बनाते टाइम हम एक चाणी लेंगे और उसका पापड़ बनाते जाएंगे। इसी तरह सभी पापड़ हम बेल लेंगे। आटे में से बने छोटे बॉल्स रेडी हैं। इसे हम एक Bowl में डाल देते हैं, जैसे ये ड्राई नहीं हो, और ढककर रख देते हैं।
एक शीट या साफ चादर बिछा देंगे जिस पर हम पापड़ बनाकर रखते जाएंगे। पापड़ बनाने के लिए सूखा आटा ले लेंगे और ग्रीस करने के लिए Oil ले लेंगे, कोई भी Oil ले सकते हैं। एक लोई ले लेंगे और इसका पापड़ बना लेंगे। पापड़ अच्छे से चले इसलिए हमने पतली वाली रोलिंग pin यूज़ की है। पंजाबी बेलन भी यूज़ कर सकते हैं। लोई को धीरे-धीरे चलाते जाएंगे और छोटा सा पापड़ बनाएंगे। तेल लगने की वजह से पापड़ अपने आप अच्छे से चलता है। अब हम इसे आटे में डस्ट कर लेंगे। हमने शुरू में ही थोड़ा सा आटा अलग कर दिया था। पापड़ बेलने के लिए पापड़ पर आटा लगा लेते हैं। इसे हम दोनों तरफ से लगाएंगे और पापड़ को अच्छे से बेल लेंगे। पापड़ बेलते टाइम हम इसे साइड से बेलेंगे, किनारों से बेलेंगे और इसे काफ़ी पतला बेलेंगे। सूखा आटा यूज़ कर सकते हैं अगर पापड़ चिपक रहा हो तो। साइड साइड से बेल कर हम पापड़ को पतला कर देंगे। पापड़ बड़ी साइज़, छोटी साइज़, medium size किसी भी साइज़ के बना सकते हैं। हम medium size वाले पापड़ बना रहे हैं। पापड़ जैसे ही बनता है हम इसे शीट पर रखते जाएंगे और दूसरे पापड़ बनाते जाएंगे। पापड़ बनकर रेडी है। अब हम इसे शीट पर रख देते हैं या आप इसे चद्दर पर भी रख सकते हैं। इसी तरह सेम तरीके से सभी पापड़ बनाते जाएंगे और इसे शीट पर रखते जाएंगे। पापड़ सुखाने के लिए इसे हमने घर में तीन से चार घंटे के लिए रखा और धूप में आधे घंटे तक रखा। पापड़ को हम पूरे साल बना सकते हैं और इसे हम बारह महीने तक स्टोर कर सकते हैं। पापड़ को खाने में स्टार्टर की तरह या मील के साथ या कभी मेहमानों के सामने भी रख सकते हैं। पापड़ को शादी पार्टी में भी यूज़ किया जाता है। इसे स्टोर करना भी आसान है। इस बैच में करीबन 25 से 26 पापड़ बनाए हैं, medium size papad. इसी तरह सभी पापड़ बेल लेंगे और सुखा देंगे और इसे एक एयर टाइट कंटेनर में रख देंगे। पापड़ बनकर रेडी है।
सिंधियों की डिफरेंट रेसिपीज़ में सिंधी पापड़ आते हैं। सिंधीज इसे हर मील में यूज़ करते हैं, दही के साथ, मील के साथ, खाने के साथ। मेरी मॉम की बताई हुई रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं। सभी ingredients को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता दिया है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स को ये रेसिपी शेयर करें। Thank you for watching my video.